यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्। परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे।
यूं तो बिहार सनातन और सांस्कृतिक विरासत की धरती मानी जाती है, बुद्ध की धरती मानी जाती है, जैन की धरती मानी जाती है, महावीर की धरती मानी जाती है। वही उसी धरती पर सनातन धर्म का, वैष्णव सनातन धर्म का प्रचार प्रसार कर रहे, सनातन धर्म का संवर्धन कर रहे मानपुर में अवस्थित एक मठ में मैं आ गया हूँ और इस मठ के मठाधीश हमारे पास यही हैं। सबसे पहले इनके चरणों में मैं नमन निवेदित करता हूँ। और सबसे बड़ी चीज़ यहाँ देखने को यह मिल रहा है कि यहाँ कुछ बच्चे सनातन संस्कृति, संस्कृत की शिक्षा तो ले ही रहे हैं, इसके साथ-साथ आधुनिक शिक्षा भी ग्रहण कर रहे हैं और देश दुनिया में नाम रोशन कर रहे हैं। कई ऐसे विद्यार्थी यहाँ हुए जो इसी मठ से पढ़कर और इन्हीं गुरु जी के सानिध्य से पढ़कर आज अपना जीवन सफल बनाया है, गांव का गौरव बढ़ाया है, परिवार का गौरव बढ़ाया है। संस्कृत जो विषय है आज उपेक्षा के दृष्टिकोण से देखा जाता है। कई अभिभावक अपने बच्चों को संस्कृत नहीं पढ़ाना चाहते हैं तकनीकी युग में। उस दौर में हम यहाँ देखकर आश्चर्यचकित हो रहे हैं कि आपके सानिध्य में, आपके छत्र छाया में कुछ बच्चे संस्कृत का ज्ञान अर्जन कर रहे हैं।
श्रीमंतम धरणीधरम गुरुमहम नित्यमुदा संश्रय। जनप्रहरी जो चैनल है ये बड़ी धन्यवाद का पात्र है, जो कि भारतीय संस्कृति के विषय में, देवभाषा संस्कृत के विषय में कुछ पूछने का, जानने का और लोगों को बोध कराने का संकल्प लिया है। भारतीय संस्कृति ही संस्कृत संस्कृति है। यहाँ की भाषा, यहाँ के भोजन, यहाँ के वस्त्र, यहाँ का रहना सहना सब के सब संस्कृत हैं। यदि कोई कहते हैं कि संस्कृत से हम दूर हैं और संस्कृत से वह दूर है, ये दोनों कहना उचित नहीं। ये वही व्यक्ति बोल, बोलते हैं जो स्वयं अज्ञानावृत हैं।
अज्ञान से ढकी हुई उनकी बुद्धि, उनका विचार, उनका व्यवहार है, यही सुस्पष्ट होता है। अपने यहाँ जो धर्मशास्त्र हैं, चाहे वह वेद हों, पुराण हों, श्रुतियाँ हैं, स्मृतियाँ हैं, सब के सब संस्कृत वांग्मय में ही है। संस्कृत हमारी आत्मा है। संस्कृत से हम ओतप्रोत हैं। संस्कृत से हम ना बाहर हैं और ना संस्कृत के अंदर हैं। संपूर्ण शरीर में संचार करता है। कहीं भी किसी अंग को छूते हैं, बोध होता है कि हमारा अंग है। अब प्राण कहाँ माने? हम नख में माने कि केश में माने? बोध होता है ये हमारा है।
हमारा
पैर भी छूता हूँ तो हमारा है, ऊपर सर भी छूता हूँ तो हमारा है। सर ऐसे ही पूरे के पूरे जो भारतवर्ष है, यह संस्कृत से ओतप्रोत है, क्योंकि जितने भी मूर्धन्य सदग्रंथ हैं सब के सब संस्कृत में हैं और संस्कृत में रहते हुए उसके बाद विभिन्न भाषाएँ हैं, जो क्षेत्रीय भाषाएँ हैं, अपनी अपनी भाषाओं में बोध कराते हैं। अब व्यापक भाषा जब संस्कृत है तो संस्कृत ही क्यों नहीं सारे लोग बोलते हैं? कहा कि सारे लोग संस्कृत बोलते हैं, भले ही समझते नहीं हो।
आजकल तकनीकी युग में हर अभिभावक चाह रहा है पेरेंट्स कि हमारा, मेरा जो बच्चा है वह डॉक्टर इंजीनियर बने, कोई पंडित बनाना नहीं चाहता है। समाज में इसका बहुत घोर अभाव हुआ है कि स्वामी सहजानंद सरस्वती एक परिकल्पना किए थे जिस समाज की रचना के लिए। पहले हम अपने गांव में देखते थे कि बहुत लोग वैष्णव हुआ करते थे, आज कुछ संख्या उनकी घट रही है, कुछ लोग रुचि रख रहे हैं, लेकिन कुछ लोगों की इसके पीछे जी क्या कारण है कि इसका अपघटन हो रहा है और क्यों हो रहा है?
न इसका अपघटन है, न इसका विघटन है।
जी।
यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्। परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। गीता वाक्य है। धर्म कल भी था, कल भी रहेगा, आज तो उसकी सत्ता है ही। पूर्व में ही हमने कहा कि अज्ञानावृत अवस्था में ऐसा दिख रहा है। भगवान भी आकर कहते हैं मूर्त रूप में कि मैं कल भी था, कल भी रहूँगा, त्रैकालिक सत्ता है हमारी। हम उन जीवात्माओं को बोध कराने के लिए आए हैं जो भूल गए हैं। तो स्वामी सहजानंद सरस्वती आए, स्वामी वासुदेवाचार्य आए, स्वामी प्रांकुशाचार्य जी महाराज आए, स्वामी धरणीधराचार्य जी महाराज आए, स्वामी रंग रामानुजाचार्य आए। अपनी लीलाओं के बीच में धर्म की स्थापना की उन्होंने, और धर्म की स्थापना करके घटाकाश से महाकाश हो गए। तो ऐसे महापुरुष सदैव आदरणीय, प्रातः स्मरणीय, वंदनीय हैं। और पुनः कहता हूँ कि आप आवें, इस धरती को पुनीत करें, जिससे हम सब वो का जीवन सार्थक हो। और उन्होंने ही अपने बिहार में, बिहार तो शिक्षा और विद्या दोनों का केंद्र रहा है। डॉक्टर और इंजीनियर बनना और डॉक्टरी और इंजीनियरिंग वह विद्या नहीं है, वह शिक्षा है। शिक्षा टेक्नोलॉजी जो है मेरे यहाँ वह शिक्षा है। अर्थ संग्रह जो करते हैं वह शिक्षा है। और अर्थ उपार्जन सही ढंग से हम करें, अर्थ के का सदुपयोग करें, या मानव तन का सदुपयोग करें, अपने बल बुद्धि विचार का सदुपयोग करें, इसके लिए विद्या की स्थापना की जाती है। तो वही है संस्कृत विद्या, अध्यात्म विद्या, विद्या नाम। विभूति योग में भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि मैं विद्या में अध्यात्म विद्या हूँ, जिससे आत्मबोध होवे और बोध होवे कि मैं कौन हूँ, आप कौन हैं।
शिक्षा में यह व्यवस्था नहीं है। शिक्षा में है कि जा विद्या सा नियुक्त है और विद्या में है कि सा विद्या जा विमुक्त है। तो संस्कृत विद्या विमुक्ति के लिए है, छुटकारा दें अज्ञान से, जैसे तमस से, तमसो माँ ज्योतिर्गमय, असदो माँ,
सदगम।
हाँ असतो माँ सदगमय, असत से सत की ओर जो ले जाएं वह विद्या है और वह संस्कृत विद्या है, सुसंस्कृत विद्या है। अपने यहाँ जहाँ पर हम हैं, श्री आचार्य राजेंद्र संस्कृत विद्यालय से बोल रहा हूँ। उन्नीस सौ उनचालीस की इसकी इनकी स्थापना है। स्वामी वासुदेवाचार्य जी महाराज, नौबतपुर थाना, जिला पटना, बिहार में एक बड़ी ही ज्ञान वैभव से समृद्ध संस्थान है जिसका नाम तरेत है। राघवेंद्र, श्री राघवेंद्र महाविद्यालय भी वहाँ है। संपूर्ण भारत वर्ष में सम्मान को पाते हुए अंतर्देश में भी, अंतर्देश में भी संस्कृत संस्कृति का अलख जगाया है। वहीं उसी संस्थान से यह जुड़ा हुआ है जहाँ के स्वामी वासुदेवाचार्य जी महाराज, उनसे पहले परमहंस संत शिरोमणि श्री राजेंद्र आचार्य सूरी जी थे। उनकी परंपरा में स्वामी वासुदेवाचार्य आए जिन्होंने स्थापना की। उनकी परंपरा में स्वामी धरणीधराचार्य जी आए, संरक्षण किया। उसी परंपरा में मुरली जी या मुरलीधराचार्य, स्वामी नारायणाचार्य की परंपरा से आते हुए मैं हूँ, जिन्हें लोग सूदर्शनाचार्य भी कहते हैं, डॉक्टर सूदर्शनाचार्य, और स्वामी जी के नामों से भी जानते हैं। तो यहाँ संस्कृत संस्कृति के विषय में बच्चों के बीच में जहाँ तक प्रयास हो वहाँ तक बताया जाता है। और संस्कृत तो देव भाषा है, देव भाषा मतलब अमृत भाषा है।
संस्कृत की उपेक्षा अपने यहाँ, अपने भारतवर्ष में कभी नहीं हुई है। अज्ञानावर्त होने के चलते कोई मदिरा पी के बोले
कुछ लोग
तो वो मदिरा पी के बोलने बोले, उसके बाद यथार्थ ज्ञान का अनुभव हो जाता है और कहते हैं कि नहीं, मैं अपने हालात में नहीं बोल रहा था, मैं किसी के हालात में बोल रहा था। तो तो संस्कृत की उपेक्षा वही करते हैं जो अपने हालात में नहीं है।
जी नहीं
हाँ, संस्कृत हमारी संस्कृति है, संस्कृत हमारी भाषा है, इसके बिना हमारा जीवन अधूरा है। सारे बच्चे मूल रामायण, गीता आदि धर्मशास्त्रों का अध्ययन करते हैं, क्योंकि इसी में सारा शुभ आचरण छुपा हुआ है।
जी
इसलिए पुनः इस चैनल को मैं धन्यवाद देता हूँ जन प्रहरी को कि जन प्रहरी संपूर्ण राष्ट्र में पहुँचे और अंतर्राष्ट्र में भी भारत के संस्कृत संस्कृति को पहुँचाए। धन्यवाद।
एक बार पुनः चरणों में नमन निवेदित है। अभी आप अमृतवाणी का जो लाभ ले रहे थे, यह मगध के गया जिला अंतर्गत, जी हाँ वही गया जो कई मायनों से विश्व में प्रसिद्ध है, यहीं से सूदर्शनाचार्य जी महाराज को सुन रहे थे, उन्हीं का अमृतवाणी का आप लाभ ले रहे थे। और इन्हीं शब्दों के साथ अब मैं अपनी वाणी भी विराम देता हूँ। मैं हूँ अभिषेक कौशिक और आप देख रहे थे janprahari media। जय हिंद।